प्यारे प्यारी बच्चों कैसे त्यारी करने हैं और दिन को कैसे लेकर चलना है आखरी दिन क्या करना है है पूरे तैयारी दो मांक्स कोशन है काउं कने चैप्टर स के वी बता दिया तो फिर ड़रना किस बात का जितने हैं क्या कENE लगई भागों के गहँने भासे बाठास्व क्या पर भासन तो क्या आप है उनकोivos देखना की कोशिश करना उसके बड़ नेक्स डे क्या करना इंदे गुमते एक खाना खालिए तो उसके पहले घूमते-गुमते-धूमते की फुरण पड़ते-चलना इस तरीके से करूए आपको पता ही चलेगा कि पूरी पेपर के तयारी हो गई मैंने पहले वह बताया तो फ और चितने मांको कितने शब्दों में लिखना है डिए न तो इसको क्या है पूरब आपको पूरब लंबच रोड़ान लिखना है अगर दो काराण पुछा है तो सिंपल सा दो लाइन में दो कारान लिख देना है दो दो नाम लिख दो इसमें पूरा आपको ने सोचने कि पूर तीन सब्ट लिखने इसमें कि है वह शब्ट सीमा थी भूनी काई अगर सिर्फ दो नाम बोला है जायत वसलों के दो नाम तो आपके तर्बुश-खरबुश जायत वसली क्या है पूरा बड़ा बड़ा आंसर नहीं दो मार्स से कोशन में जितना छोटा अच्छा लिखोगे जो सामने चेक करने वाला अच्छा दो इतना छोटा ठीक है ठीक तुरन पढ़ेगा और दो ही मार्स का तीस सब्द है योगि शुरुआत वहीं से करो के जैसे मैंने बताया था यह सब्सक्राइब लगता है और उसको दो मार्स कोशन सही अडगरवड हो गया कि आपको सही सही नहीं दिये तो क्यों को पूरा आगे फिर चैक करने में उसका दिमांगी चक्राइगा इसलिए दो मार्स कोशन बहुत अच्छा से लिखना है तीक है इसलिए है पहले मैं दो संसाधन विकास विकास की समझ और भूमी संसाधन यह तीन थे ठीक है बच्चो उसके बद क्या इकाई चार क्रिशी दो विश्वेद्र की विश्रुसी या मुद्र साथ तो दो माक सा कोशन यहां से आए गए ठीक इकाई नो नौक तंकतर समाजी गांदोना अधिवास वैश्विकरन तो यहां से दो माक से कोशन आ सकते हैं इकाई पांच खनी संसाधन जो दो विश्वेद्र की विजन में सरकाई बजट तो यहां से दो माक से तो जितने कोशन मुझे लगते थे कि दो माक से कोशन यहां से निकल सकते हैं या कुछ कोशन आफसेट्स मैं निकाले हैं उसको अच्छे से देख लो चैप्टर्स को पढ़ना है ऐसा नहीं बोर यूद से इसी वीडियो को देखके लेकिन एक शॉर्ट फॉर्म है कि अगर आपको त्यारी नहीं हुई है या आपको रिवीजन हम कर पहले कर चुके है ठीक अभी क्या करना रिकॉल तो मैं इस कोशन में क्या करूंगे रिकॉल अच्छा यह पढ़ाता यह पढ़ता यह पढ़ता ह हाँ ठीक है इतना पढ़ लिया ठीक है इसमें से कोशन आंगा मैं आंसर देदूँगा ठीक चलो हम अपने आंसर पर आते हैं पहला क्या है एंडोसल्फान क्या है एक इस्थाई जैवी प्रदूशक माना जाता है एंडोसल्फान का और उपयोग आम तर पर क्रिशी में कीट प्रभाव के कारण इसे विश्व इस्तर पर प्रति बंद कर दिया है इतना लिखना है चलो आगे आज जो मेरे बच्चो ब्रति गिए ने सके लिए गी कोशिश यह बोलते ना कि अच्छा उसका दिमाग बहुत सबके पास उतना ही होता है। कोई बहर से लगा की नहीं जाता है उसके पास एक्स्ट्रा 200 अच्पाणि जाता है, वो होता क्या है कि उसदेशीजों को recall करने की शक्ति उसने बढ़ा लेती है और वो कैसे कि वो चीजों को देखता है अच्छा अबसिस्ट प्रदार्थ को ऐसा होता है कच्रा देखा कच्रा क्या होता है बही लोगों ने छोड़ दिया यह रिखना है जब ये चीज़े आप समझ जोगे तो आपको आंसर रखने की ज़रूरत नहीं होगी बच्चो ठीक है तो चलो देखो अपसिस्ट प्रदार्ट क्या है शाब्दी करता है आवांशित अनुप्योगी वर्जी या कछड़ा किसी भी प्रदार्ट का प्रात्मिक उप्योग करने या होने के बाद जो शेश बचता है उसे अपसिस्ट प्रदार्ट या वांशित प्रदार्ट कहा जाता है सेंपल सी बात है इतना ही लिखना है वे प्रदार्ट जिसका हम उप्योग नहीं करते या एक बर उप्योग करने के बाद जो बच्ची उचीज़ों को हम क्या कहते ह लो कि चलता है इसलिए क्या था संसाधन और विकास करना है कि तो आपको क्यैसे बताना अभी सका अंसर प्राक्रिक संसाधन dessert ख्रसछी खना निर्मान उढ़ान के छेत्र में उत्पादन onwards पर निर्भर है इसीं करो उत्पादन करो कुछ ही नई बनाओ कुछ भी करो सब संसाधन पर डिपेंड्ट है अर्थ्वत्रत्स्थै के अन्य शेत्र भी विभिनस्तर में पर प्राकृतिक संसाधनोंनी करते पर निर एंसे संथ ह्त necesit प्रदूशन को बचा सके अपने उचित उपयोग कर सके इनी चीजों के लिए संसाधन का प्रबंदन आवशक है अब बताव रटने की जूरत है नई है चलो आंसर बढ़ लो गांदी जी ने कहा था हमारे पास हर वैक्ति की आवशक्ता की पुर्टी के लिए बहुत कुछ है लेकिन किसी के एक लालज की संतुर्ष्टी के लिए कुछ नहीं है तो क्यों है भई हमें संसाधन प्रबंदन की मुर्भुत अवशक्ता की पूर्ती के लिए सीमित सीमा से ज्यादा दोहन करने पर ना क्रास्था पर भाव पड़ेगा आने वाली पुढ़ियों की भविश्य की आवशक्ता के लिए विकास वसंसाधन को संतुरित रखने के लिए इतना लिग दो नद दो मिलेंगे ठीक चलो आगे आज़ां बच्चो किस प्रकार की मिट्टी मी नमेधारन करने की शम्ता होती है किस प्रकार की मिट्टी में बहissen की मिट्टी में लिखना है कि वो बहुत बारिक होती mockति है तो वर्तबान परती भूमी क्या होती है वर्तबान परती भूमी जो केवाग एक वर्ष के लिए परती होती है वहीं पुरानी परती भूमी जो एक से अधिक वर्षों के लिए परती होती है बस अब परती भूमी क्यों होती है जिसको क्या है हम एक वर्ष के छोड़ देंगे तो उसमें क्या उपजाओ शमता अधिक हो जाएगी जिसके कान क्या उसको अगले वर्ष हम ख्रिशी में उत्पादन में उप्योग ले लेंगे लेकिन इसको जादा देर तक रख दिये तो यह क्या परती भूमी फिर क्या बन जाती है बंजर भूमी यही तो आपको बताना है ऐसा चार्ट भी बना दो नंबर मिलेंगे लेकिन एक बताया दूसरा इसको क्या करोगे एक वर्ष के पशात इसे ख्रिशी भूमी में उप्योग किया जाता है इसको एक वर्ष या दो वर्ष अधिक छोड़ देने पर यह के परती भूमी बंजर भूमी में परिवर्तित हो लगाते हैं क्रिशी भूमी क्या होगी वहीं जहां पर हम क्रिशी करते हैं इतना ही तो बताना है कि उपवन भूमी क्या है इस वरक मैं ऐसी भूमी समंदित की जाते हैं जिसे फलादी प्राप्त होते हैं उपवन भूमी बताई वहीं फिल लिखिये वहीं क्रिशी भूमी अब बतो क्यों नहीं बनेगा आंसर बनेगा ना चलो आगे बढ़ो भारत में अधिक वर्षावाले प्रदिशों में कौन सी मिट्टी पाई जाती है लेटराइट मिर्दाय लेटराइट एक लेटिन शब्द लेटर से बना है जिसका शाब्दी कर्थ इट से होता है बना और यह अधिक उच्च तापमान भारी वर्षावाले खेत्रों में विक्सित होती है ठीक इतने आंसर बताके आपको लिखना है चलो आगे आजाओ भूमी के निमनीकरण के क्या मानविकारक है निमनीकरण मतलब क्या है उसकी गुणवत्ता में कम हो जाना अगर उसमें निमनीकरण ठीक है चलो पढ़ो जब किसी चेतर में भूमी की शमता पहले से कम होने लगती है तो हम उसकी शमता क्या होते हम अभी क्या जवान है एक समय के बाद क्या होगी हमारी शमता कम होने लगी हम इतना दौड़ भाग नहीं कर पाएंगे खेलने के लिए नहीं कर पा क्यों क्यों कि हमारे समय के सथ क्या हो गई शमता कम होगे तो उसी प्रकार क्या है भूमी का भी क्या होती है जो शमता होती है वो कम होती है उसी को kriegen स्क्रबूज घर eli और जब क्या लिए जाये जाए और वह वह क्रिशी ग्रिश्मकालीन वर्षम, ग्रिश्मकालीन रितु में उगाई जाती है, इन फर्स लोग के प्रकार या दो नाम क्या होंगे, तर्बूज, खर्बूज, खीरा, ये से आपको आंसर लिख देना है, ठीक, चलो, आगे आजाओ, भारत में कोईला उत्पादन, कोईला उत्पाद ठीक है, अगर ये चार नाम भी लिख दोगे, तो चलेगा, लेकिन आपको क्या है, इसको पूरा बताना है, ठीक, तो क्या लिखोगे भई, दामुदर घाटी, कहां पाई जाती, धार्खन, पशिम, मंगाल, शेतर में, सोन घाटी, मध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश के श सुरेश, ओम प्रकाश, ठीक, आपको ऐसी क्या है, अपने नाम को बताना है, तो इसके काम को बताना है, क्या नाम है भईया, यह नाम है, कहां गया था, यहां गया था, क्या कर रहा था, यह कर रहा था, उतनी ही चीज़े बताना है, काबर गेहस, काकब, गेहस, काकरसन गेह डॉन कि क्ञाइब क्या और वहा 설 about ल्ग्वास हुई तो खुनिष की परिभाश्ण क्षा और भाइगे भई प्राया विशनी कि चीजें जो बथर खनीश देल ट्राकेटिक शामिल है इतनी चीज़े आपको लिखनी है ठीक चलो आगे आज़ो भारत में सरवाधिक मतर में पाया जाना धात्वी खनीश क्या है भई तो पहले आपके बताओगे धात्वी खनीश के बारे में बता दो क्योंकि एक लाइन में खतम हो जाए खनीश को पिग्लाने पर धात्वी खनीश कहा जाता है तरवाधिक मतर में पाया जात्युक खनीश कौन सा होगा लग एस इतना आपको आंसर लिखना ठीक चलो आगे आज़ो इन इलामी कर्थ क्या है ऑनलाइन के माध्यम से जो खनीश प्रक्रिया है उसको करना करता है इन e-commerce किसे कहते हैं हम लोग जो online ख़ईदारी करते हैं उसी क्या कहते हैं e-commerce कहते हैं तो ये दो questions क्या है उसको आगर आता है तो आपको अपने शब्द में mobile का उप्योग हम सब कर रहे हूं है न ऑनलाइन प्रोड़क्स आज कर हम लोग सब खईते हैं तो क्या इतनी चीजों क होई आपको आंसर लिखना होगा ठीक है अपने आप मोबाइल कंप्यूटर के माध्यम से और करें ATM के माध्यम से भुक्तान करें online तरिकों से चीजों को मंगा आना वही क्या कहलाता है हमारा e-commerce कहलाता है ठीक है बच्चों चलो आगे बढ़ते हैं धूरी डास्टर में अभ जर्मनी के साथ। फ़क्तान क्या था जर्मनीन का नान क्या था तो लैनी ने क्या कहा था शांती सम्बन्धित युद्य Χवीराम लोकशंत्रिक शांत्र शांती की अपील गई थी दूसरा जमीन समन्धिय अलान था जिसमें भू स्वामियों की जमीन का राश्टी करना विकासों का वितरन का निर्णा लिया गया था ठीक तुरकी में लोकतन्त और धर्मिन्ट में शाषन की स्थापना किस ने की थी भई तुरकी में आटोमन्द सुल्तान की जगा मुस्तफा कमाल अतातुर्क की लोकतन्त शाषने स्थापित होती तो आपको क्या है इनका नाम लिखना होगा चलो आगे आजओ रूसों में किसानों की दास्ता को कब और किसने समाप्ति किया था भई तो कब 1861 वाला याद करो रूस वाला ठीक है तो क्या था भई 1861 तक रूस में क्रिशकों को अर्धरास के रुप में रखा जाता था किसान जमीन से बंदे थे और वे बीना भू स्वामियों की आगया कि दूसरे काम धंदे नहीं कर सकते थे 1861 में जार की घोशना के दौरा किसानों को इस प्रथा से मुक्ति मिली थी ठीक तो आपको पहले बताना पढ़ेगा कि 1861 के पहले क्या था फिशिकों को अरधास की रूप में रखा जाता था उनको अपने काम करने के शतनता नहीं थी तो 1861 में जार ने क्या किया इस प्रथा को समाप्त किया आपको इतने आंसर लिखने होंगे चलो अगे आओ 1950-1905 में स्थापिट डूमा में किन लोगों का बोल बाया था तो डूमा क्या थी भई रूसकियों सांसत को ही क्या कहते थे डूमा कहते थे आपको पहले ये लाइन बताना पड़ेगा फिर उसमें किसका बड़ बोल बाया था भई पुंजी पतियों का बड़े बड़े लोगों का ठीक है तो उसको आप कैसे लिखेंगे राजेतिक सुधारों की घोशना के साथ रूस में भी चुनी हुई संसद की स्थापना हुई जिसे क्या कहते हैं डूमा लेकिन चुनाओ एक जटी अप्रतेक्ष तरीके से होता था ताकि डूमा में अधिकतर संपत्ती वाले ही लोग पहुचे जार डूमा की किसी भी प्रस्ताव को ठुकरा सकता था उसका दिवेशन भी जार अपनी सुविधा पूर्वक बुलाता था तो किसका सा उसमें क्या अधिकार था भई संपत्ती वाले लोगों का ही अधिकार था तो आपको इतनी चीजे वहाँ पर लिखनी होगी ठीक चलो आगे आजाओ लेनिन का जमन फिर से आगया रूस की बोल्षविक क्रांती कब और क्यो हुई थी तो कब हुई थी भई रूस पॉट्टीники के नेत्रत्रों में हुई थी ठीक चलो आगे आजाओ मुस्लोनी ने इिटली में कौनसी पार्टी बनाई थी भई फासीबात पार्टी नाइट थी तो वेच्छो इस फासीबात को पहले में रहे में में आपको निर्मान किया था ठीक इतने आणसर आपको हीटलर की विदेश नीति के उधिकाल मिलने चाहिए निम्न वरग तो उनको कोई काम मतलब ही नहीं है उनको सिर्फ काम कराना चाहिए थी कैसे ही तो ये बहुत साफरे अलग अलग नियम बनाए कानुन मनाए कि यह नहीं कर सकते नाजीवाद पार्टी बनाए ठीक है तो क्या कि उस ने कुछ अलान भी किये और उसने यह बताई कि अगर रूस क्या बोलता है उसने क्या किया था ये एलान किये थे उद्धेश बनाया थे अपने विदेश निति के जर्मनी में हिटलर ने कौन सी पार्टी बनाई थी जर्मनी में हिटलर ने नाजीवाद पार्टी और मुसलनी ने फासीवाद पार्टी इटली में ठीक अगर जन्मनी में युद में जी जाता तो दुनिया पर उसका क्या प्रभाव पड़ता तो क्या प्रभाव पड़ता हुए पूरा देश पूरे संपुर्ण संसान में क्या जाता नाजीवाद पार्टी आती और नाजीवाद का क्या होता फिर वो विकास होता जिससे क्या होता एक देश हर देश में एक ही नेतित्व होता और वो ताना शाही देश बन जाते ठीक है तो आपको इस तरह के से उसकी आंसर लिखने होंगे चलो आगे आजाओ शीत यूद से आप क्या समझते भई शीत यूद कब शुरूआ था जब दूते विश्विद खरम हुआ तो दो बड़े रास्ट निकले कौन से निकले थे एक तरफ सोवियत रूस निकला एक तरह अमेरिका लुकला तो यहां पर यूद्ध नहीं कर रहे थे हतियारों से कुशिश कर रहे एक से ऊपर आने की कुशिश कर रहे तो शक्ति शाली राष्ट बनने की प्रक्रिया ही क्या थी स्टी यूद्ध थी ठीक है तो पढ़ो श्यूद्ध से तात परें दूते यूश्र के बाद निर्मित उस पातावरन से है जो उते जित तनावपूर्व एव से क्या है जो सोव्यत रूस अमेरिका क्या थे दो गोटों मेटे थे और सभी विश्व को क्या कर विश्व के रेश्व को अपने साइड ले रहे थे ताकि अगर कोई यूद्ध हो तो हम बहुत ज्यादा लेकिन यूद्ध हुआ नहीं लेकिन क्या तनावपूर्व निस्ति आर्थिक सोषन करता है उसे ही क्या कहते है हम लोग उपने वेश्वात कहते हैं जैसे भारात कि सकत्राशमराज्य को ले गये तो यहीं क्या था आर्थिक सोषन तो इस स्वोशन का ही फ्रुप क्या होता है उपने वेश्वाद मात्री देश समराज्य का भोग भाग होता है अता उपने वेश्वाद का समराज्यवाद से घने संबन होता है सम्राज जिवाद ही क्या है उपने विश्वाद का मतलब क्या होगा आप अगर बृटेने बैठे हैं तो वहां आपकी टेरिटरी होगी वहां आपका लेकिन आपने क्या कि भारत को भी अपने सम्राज जिवाद का संबंद था चलो आगे आजाओ समराज जवाद क्या है सेम नारे विश्वाद करो तो इसमें कौन-कौन थे भ infant को ओर तो क्या थे भाईया क्या क्या हो सकते हैं प्रतिवक्ति आई सखल घ्रल उतपास स्थ श्वास्त जीवन प्रतियाशा यह सब क्या है हमारे विकास को मापने के अलग-अलग संकेत हो सकते हैं ठीक चलो आगे आ जाओ सरकार दोरा बिजली सुईधा प्राणा किस प्रकार की वो क्या है निम्न वर्गों तक ही पहुँच सके और सभी को एक समान वातावरेंट मिल सके इसलिए क्या है सरकार सारविनिक सुविधाय मनाती है तो बिजडी का वेवस्था करना भी क्या है सरकार के लिए एक सारविनिक सुविधा का प्रदान करना है ठीक चलो आगे आजाओ सक्षर्टा दर क्या प्रशाती है सक्षर्टा दर क्या है भई 15 वर्स उससे अधिकायू के लोगों में सक्षर जन संख्या के नुपात को बताती है सक्षर्टा क्या है भई 15 वर्स उससे अधिकायू के लोग कितने प्रतिशत सक्षर है वो बताती है ठीक यदि हम सब के लिए स्कूलों के वर्स्था कर रहें तो अपने आने वाली पिठी से आसक्षरता दर बढ़ानी चाहिए इस को हम क्या कहते है जीवन प्रतियश जीए चलो गया और बेंकों में गार्णों के पास कि न किन खातों में थि Pvt dalam ком साग से समबन्दित क्या है है किसी संस्था वैक्ति की वह सिति जिसके अधार पर हम बजार किया वस्तू कोई वस्तू कोय मैं या बैंक सब्रेट है को सब्सक्राइब करती है जो वस्तू हम विदेशों से मंगाते है उन पर लगाई जने वालेकर को निर्यात कर कहते हैं और जो वस्तुए जो भारत से बाहर जाती है उन पर जो हम कर लगाते हैं उसी क्या कहते हैं हम निर्यात कर कहते हैं ठीक चलो आगे आजओ खाद सुरक्षा के उदेश बताईए भई खाद सुरक्षा क्या है भई कि सभी को दो वक्त की रो जल आवशक्ता की होती है उतनी ही उसे भोजन की भी आवशक्ता होती है उसे प्रियापति पृश्रिप्र प्रदार्सों क्या करते हैं थीक है तो बाजार भी होना चाहिए कि लोग हर व्यक्ति खरीद पाए और उतने मुल्य में हो चाहिए कि हर व्यक्ति के उसकी खरकर करने की शमता हो इसी को हम क्या कहते हैं खादसरक्षा ठीक है आगे पढ़ो ऐसे क्या करण हो सकते कि 70 के दशक के बाद अनाजों के उत्पादन में विद्धी होने लगे तो क्या सकते थे हो सकते कुछ कोशन शुड़ गए कुछ चेप्टर हो सकते लेकिर मुझे जितना लगा कि इस चेप्टर से आ सकते हैं वह बहुत ज्यादा फास्ट गई हूँ क्योंकि आपको क्या जल जली रिवाइस करना है पूरा टाइप में आपको पदा चला वीडियो देखते रिवाइस करें और अपको कोशिश करो यह नहीं कर सकते हैं तो जो चैक करने वाले उसके दिमाग को सेट करेंगे कि हाँ बच्चा बहुत समझदार है यह बहुत अच्छे से लिगता है और अच्छे से लिगता है मतलब क्या इसी कौपी को देख पढ़ने में मज़ा अगर आपने शुरू में ही गड़ बड़ कर दी तो लास्ट तक जा जाते क्या होगा खराब होगा फिर आपकी मार्किक सत्तर प्लस आ सकती थी वो क्या हो जाएगी फिर पैसट पैसट नहीं लाना है हम सब क्या कर रहें सत्तर प्लस की तयारी कर रहें ना तो बहुत अच्छा जाएगा चलो हम नेक्स वीडियो छह माक्स में मिलते हैं तब तक क्या है दो माक्स कोशन को पढ़ लो सुल लो और एक बर क्या है फिर से रिवाइस करो ठीक है बैस्ट प्लाव